शॉर्ट हैंड से जुड़ी सभी प्रकार की वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब करिए आपके अपने चैनल शॉर्ट हैंड Guruji को। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है short hand Guruji YouTube channel पे। आज का डिक्टेशन 80 शब्दों प्रति मिनट की गति के साथ है, जहां पे बीच में आपको फ्लक्चुएशन भी महसूस होगा। देखिए, आप लोग कमेंट में आके कहते हैं बाद में कि 80 का नहीं था, 80 से ज़्यादा था, तो आप लोग के अभ्यास के लिए ही बीच में फ्लक्चुएशन किया जाता है। अगर आप लोग कमेंट करके कहेंगे तो हम एग्जैक्ट 80 में भी बोल सकते हैं कि 81, 82 भी नहीं होगा, लेकिन हमें लगता है कि ये आपके साथ सही नहीं होगा, क्योंकि एग्जैक्ट 80 में डिक्टेशन कहीं नहीं बोला जाएगा। थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन के साथ ही आपको प्रैक्टिस करना ही चाहिए। और वैसे तो आपको 90 से नीचे लिखना ही नहीं चाहिए, फिर भी आप फ्लक्चुएशन की हैबिट डालिए और लिखिए, एटलीस्ट थोड़ा आगे बढ़ने का प्रयास करिए, ठीक है। 80 पे कब तक आप स्टक रहेंगे? फिर भी आप लोग कमेंट करिएगा कि आप लोग को एकदम 80 में ही चाहिए या फिर हम 85 तक फ्लक्चुएट कर सकते हैं। आप लोग जैसा कमेंट करेंगे आगे के डिक्टेशन में वैसा ही होगा, ठीक है। फिलहाल आज का डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं, जो कि 80 से 85 के बीच फ्लक्चुएट करेगा। आप लोग उसके लिए तैयार हो जाइए, 5 सेकंड में डिक्टेशन स्टार्ट हो जाएगी। रेडी, स्टार्ट। मद्य निषेध की समस्या केवल भारत में ही नहीं, पूरे विश्व की समस्या है। कुछ देश ऐसे भी हैं जहां जल के स्थान पर भी शराब का प्रयोग होता है। सभा में, बैठक में, क्लब में एवं विभिन्न अवसरों पर आयोजित उत्सवों एवं जलपानों में शराब एक प्रमुख आवश्यकता बनती जा रही है। अनेक स्थानों पर शराब न पीने वालों को असभ्य एवं पिछड़ा हुआ करार दिया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य संगठन भी अपनी चिंता प्रकट करता रहा है। कोई देश नहीं है जहां मद्य निषेध न होता हो। कुछ लोग मद्य निषेध बिना किसी कारण के ही करते हैं और कुछ लोग खुशी खुशी मदिरा पान करते हैं। कुछ अपने गम भुलाने के लिए पीते हैं, कुछ अपनी शान शौकत में पीते हैं, तो कुछ अपनी थकान को दूर करने के लिए मद्य निषेध करते हैं। कुछ अपने शरीर को अच्छा करने के लिए पीते हैं, कुछ इसलिए पीते हैं कि वे अधिक धन दौलत वाले होते हैं। कोई इस चिंता में पीता है कि वह बहुत गरीब है, अर्थात आजकल सभी जगह पीने वालों की संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है।
वैदिक काल में लोग जिस सोमरस का पान करते थे, वह भी एक प्रकार का मद्य निषेध ही था। ऋग्वेद के संपूर्ण नवे महल में सोम की अभ्यर्थना की गई है। इससे स्पष्ट होता है कि वह कुछ इस प्रकार का पेय था जो मद्य होते हुए भी एक शक्ति एवं स्फूर्ति देने वाला था। अपनी शक्ति के कारण इसे देवी पान की संज्ञा दी गई थी और विश्वास किया जाता था कि इसे पीने से मनुष्य अमरत्व प्राप्त करेगा। इसे लंबी आयु का क्षत शरीर का रक्षक कहा जाता था। यदि मदिरा पान को सामाजिक आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो यह लोगों के लिए अभिशाप है। मद्य निषेध की लत ने कितने लोगों को बर्बाद कर डाला है। न जाने कितने परिवारों को घर से बेघर कर डाला है। जब गृहस्वामी दिन भर घर से बाहर रहकर मद्य निषेध में डूबा रहे तो गृहस्थी कैसे चल सकती है। इसी मद्य निषेध के कारण ही न जाने कितने बच्चे अशिक्षित रह जाते हैं। शराब पीने के कारण वह अपने गंभीर से गंभीर कर्तव्यों की भी उपेक्षा करने लगता है। उसकी बुद्धि कमज़ोर हो जाती है। पतन और धीरे धीरे उसकी सोचने समझने की शक्ति कमज़ोर हो जाती है। उसके इस सामाजिक पतन में उसकी गिरती आर्थिक स्थिति की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। शराब पीने वाला अनेक रोगों से घिरा रहता है। प्रायः शरीर का एक एक अंग अनेक भयंकर रोगों का शिकार हो जाता है। आंतें कमज़ोर हो जाती हैं। इससे स्पष्ट है कि शराब की लत लोगों को बर्बाद कर देती है। स्टॉप। अगर डिक्टेशन आपको अच्छा लगा हो, आपका मन कर रहा हो कि हाँ लाइक भी करना चाहिए, तो आप सभी लोग प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।